विदिशा जिले के मुरवास में हुई घटना के बाद से वन विभाग खुद को साफ सुथरा बताने की कोशिश कर रहा है, मगर सच्चाई ये है कि आज भी फ़कीर मोहम्मद जैसे सैकड़ों फ़कीर मोहम्मद विदिशा में जंगलों पर खेती कर अतिक्रमण कर रहे हैं। आपको बता दें कि 18 मार्च को सरपंच पति संतराम धोलपुरिया की हत्या रिजवान खान नामक शख्स ने कर दी थी। वन माफिया फ़कीर मोहम्मद का पुत्र रिजवान खान है, जिसके बाद रिजवान खान को गिरफ्तार कर लिया गया, लेकिन इस घटना के बाद इस पूरे मामले को मजहबी रंग देने की पुरजोर कोशिश की जा रही है। इसमें सिरोंज के विधायक उमाकांत भार्गव पर आरोप लगाए जा रहे हैं कि उन्होंने अपने समर्थकों के साथ मुरवास पहुंचकर पुलिस प्रशासन को घेरते हुए एक विशेष समुदाय के खिलाफ आपत्तिजनक नारे लगवाए। विधायक के मुरवास पहुंचने के बाद से ही वहां की फिजाओं में जहर घुलता दिख रहा था, जिसके बाद पुलिस प्रशासन और वन विभाग ने अतिक्रमण के खिलाफ मुहिम चलाई। वन विभाग पर भी आरोप लगाए जा रहे हैं कि उन्होंने कार्रवाई को एक वर्ग विशेष के खिलाफ अंजाम दिया। अतिक्रमण के नाम पर प्रशासन ने एक विशेष समुदाय को टारगेट करते हुए उनकी खड़ी फसल को उजाड़ दिया और सैकड़ों घरों को जेसीबी चलाकर लोगों को बेघर कर दिया। मुरवास के लोगों का कहना है कि एक व्यक्ति की सजा पूरे समुदाय को दी जा रही है। आज पाँच दिन बीत जाने के बाद भी मुरवास में कर्फ्यू जारी है। साथ ही नारे वाली घटना पर जब पुलिस अधीक्षक विनायक वर्मा से सवाल पूछे गए तो पुलिस अधीक्षक कन्नी काटते हुए नजर आए। इस पूरे मामले में मुस्लिम समाज ने ज्ञापन के जरिए मांग की है कि मुरवास में जो घटना घटित हुई है उसके आरोपियों को गिरफ्तार किया जाए। क्षेत्रीय विधायक ने अपने साथियों के साथ माहौल खराब करने का प्रयास किया गया है, ये आरोप भी उन पर लगातार लगाए जा रहे हैं।